Hello students, welcome back to the channel Dinesh sir. इस वीडियो में बात करेंगे फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट्स है डिग्री कॉलेजेस के, जो आइडॉल के स्टूडेंट है, Institute of Distance and Open Learning University of Mumbai से, उन सभी की एग्जाम्स होनी थी। लेकिन इनकी एग्जाम्स में जो कहा गया था कि आपको 24 घंटे के पहले लिंक आएगा, वो लिंक आया नहीं। बहुत से बच्चों को एग्ज़ाम जो ऑनलाइन होने वाली थी, कुछ बच्चों को लिंक आया लेकिन वो लिंक वर्क नहीं कर रही थी, काम नहीं कर रही थी। बहुत सारे बच्चे जो है ये एग्ज़ाम नहीं दे पाए, जिसका ये नतीजा हुआ कि तीन अक्टूबर के दिन जो कलीना में मुंबई के अंदर Institute of Distance and Open Learning यानी आइडॉल बिल्डिंग है, वहाँ पर सैकड़ों की संख्या में जो है बहुत सारे बच्चे जमा हो गए जो एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे। और उसके बाद जो आइडॉल के अधिकारी है वो हरकत में आ गए और बाद में जब उन्हें पता चला कि इतना बड़ा इशू हो गया है तो उन्होंने सबको आश्वासन दिया है कि जो आइडॉल के स्टूडेंट्स हैं जो एग्ज़ाम नहीं दे पाए हैं उनके लिए फिर परीक्षा संधि देण्यात येणार आहे, मतलब उनको वापस से जो है एग्ज़ाम देने का मौका दिया जाएगा। लेकिन उन्होंने कहा है कि जो भी आइडॉल के स्टूडेंट्स हैं जिनको लिंक आ रहा है, जो एग्ज़ाम देने वाले हैं, आगे की एग्ज़ाम देते रहें जैसे टाइम टेबल है उसके अकॉर्डिंग। और जो जो एग्ज़ाम वो नहीं दे पाएंगे, जैसे पहला पेपर नहीं दे पाए किसी टेक्निकल कारण से, तो ऐसी एग्ज़ाम जो है वो बाद में दे सकते हैं, उनके लिए वापस से रीशेड्यूल किया जाएगा। तो ये जो है यहाँ पर जो आइडॉल डिपार्टमेंट है वहाँ बहुत हंगामा हो गया था, पुलिस भी आ गई थी इस हंगामे के अंदर। बाद में सभी अधिकारी जो है आ, कहने लगे कि आप लोगों की गलती है, आप लोगों ने ठीक से नहीं किया होगा। लेकिन फिर बच्चों ने जब ज़्यादा दबाव बनाया तो उन्होंने अपनी गलती मानी। उन्होंने ये कॉन्ट्रैक्ट एक किसी एजेंसी को दिया है जो पूरी ऑनलाइन एग्ज़ाम जो है कंडक्ट करवा रही है, लेकिन जो बच्चे हैं उन तक जो है टेक्निकल सपोर्ट नहीं मिल पा रहा है, जो लिंक नहीं पहुंच रहा है, लिंक पहुंच रहा है तो फिर वो पासवर्ड नहीं चल रहा है या ओपन नहीं हो रहा, लॉगिन नहीं हो रहा है, ऐसे बहुत सारी टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ रही है। तो ये पहली बार इस तरह से एग्ज़ाम ली जा रही है। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद जब कहा गया कि जो एग्ज़ाम्स है वो लेना ही पड़ेगा, तो स्टूडेंट से ये कहना चाहूँगा कि आप लोग टेंशन मत लो, इसमें जो भी है एग्ज़ाम्स आपका सब्जेक्ट है आते जा रहे हैं, आप देने की कोशिश करो। अगर कोई एग्ज़ाम आप दे नहीं पा रहे टेक्निकल रीजन से, तो आइडॉल की तरफ से वापस से वो आइडॉल जो एग्ज़ाम से रीअरेंज कराई जाएंगी, उसका जो नोटिफिकेशन है वो वेबसाइट पर आइडॉल की आ जाएगा, उसको देखते रहिए आइडॉल की वेबसाइट को, और जो आपकी एग्ज़ाम सामने आ रही है उसको फेस करिए। ठीक है, आज के वीडियो में इतनी ही जानकारी। ऐसे ही अपडेट पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं नए वीडियो में ऐसी और जानकारी के साथ। Bye everyone.